यहाँ पे आप देख पाएंगे ये नॉर्मल ceiling fan है और इस ceiling fan को हम smart ceiling fan में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं इसके बारे में आज जानेंगे। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि ceiling fan की कैनोपी और जो अपर रॉड होती है उसे मैंने पहले ही निकाल दिया है और यहाँ पे आप देख पाएंगे। इसके अलावा इसके ब्लेड्स भी हमने निकाल दिए हैं। तो इस तरीके से आप कोई भी पुराना जो ceiling fan है उसके ब्लेड्स और कैनोपी निकाल के केवल मोटर आपको लेनी है। यहाँ पे तीन स्क्रू है जिन्हें हमें निकाल देना है। यहाँ पे ये इंडक्शन मोटर वाला ceiling fan है जो कि हमारे नॉर्मल ceiling fan होते हैं, काफी ज्यादा एनर्जी कंज्यूम करते हैं और इनको हम BLDC smart ceiling fan में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इसके अंदर का आप देख पाएंगे स्ट्रक्चर, इसमें जो मोटर होती है उसमें इस तरह की बाइंडिंग होती है और ये स्थिर रहती है, यानी ये स्टेटर है और आउटर साइड रोटर है। यहाँ पे एक रिंग है जो कि मैग्नेट बनती और बिगड़ती है, यानी इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट जो है वो बनता और बिगड़ता है। तो यहाँ पे आकर्षण प्रतिकर्षण की क्रिया द्वारा हमारा ceiling fan जो है वो रोटेट करता है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इसमें एक कैपेसिटर लगा है, इस कैपेसिटर को भी हमें निकाल देना है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इसमें वायर लगे हैं, इन वायर्स को भी हमने निकाल दिया है और यहाँ पे तीन या चार वायर जो है इस इंडक्शन मोटर वाले ceiling fan में लगे हो सकते हैं। तो यहाँ पे इसमें तीन वायर ही है, मैंने इन्हें सीधा कर लिया है और जिसके बाद हम प्लास की मदद से इस तरीके से इसको धीरे से मार के और इसको निकाल लेंगे। यहाँ पे आप देख पाएंगे मैंने इसका जो इंडक्शन मोटर का स्टेटर और ये आउटर रिंग जो है इसे निकाल लिया है। और अब हमें चूंकि हमारा ceiling fan जो है स्मार्ट बनाना है तो यहाँ पे हमें क्या-क्या चीजों की जरूरत पड़ेगी आप देख पाएंगे केवल हाउसिंग ही हमें जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे हाउसिंग जो है इसी को अब हम conversion kit के द्वारा BLDC ceiling fan में कन्वर्ट कर देंगे। यहाँ पे आप देख पाएंगे conversion kit जो है कुछ इस तरह की हमें ऑनलाइन मिलती है अमेज़न पे और इसको परचेस करने का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप परचेस करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पुराने ceiling fan में यही दो पार्ट हमने निकाले थे और इन्हीं को हमें यहाँ पे लगाना है। इसमें एक मैग्नेट रिंग है और दूसरी हमारी जो मोटर का स्टेटर है। यहाँ पे इसके अलावा और क्या-क्या हमें किट में मिलता है, यहाँ पे आप देख पाएंगे एक आरएफ रिमोट कंट्रोल है और इसकी मदद से हम fan की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। काफी सारे इसमें फीचर्स हैं। तो ये आरएफ रिमोट हमें मिलता है और एटमबर्ग के fan में आरएफ रिमोट नहीं होता है, आईआर रिमोट होता है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इसका ड्राइवर और पावर सप्लाई हमें इस तरीके से मिलती है। इसको हम ऊपर साइड ही ceiling fan जहां पे कैनोपी लगती है, जहां पे कैपेसिटर लगता है, वहीं पे प्लेस कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख पाएंगे इस किट में ड्राइवर जो है बीएलडीसी ड्राइवर बिल्कुल अलग है और यही किट मैं प्रीफर करूंगा। यहाँ पे ये बीएलडीसी मोटर ड्राइवर है और आपको यही किट परचेस करनी है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इसमें पावर सप्लाई बिल्कुल सेपरेट है, तो यहाँ पे पावर सप्लाई सेपरेट होने से हमें रिपेयर करने में आसानी रहेगी। यहाँ पे इसका ये एसी इनपुट का कनेक्टर है और यहाँ पे इससे हम ड्राइवर को कनेक्ट करते हैं। यहाँ पे ये जो सॉकेट है ये ड्राइवर पे 12 वोल्ट की सप्लाई जो है वो पहुंचाता है। तो इस तरीके से ये 12 वोल्ट ऑपरेटेड BLDC ड्राइवर है। और यहाँ पे आप देख पाएंगे जो हमारे मोटर के वायर हैं वो हमारे यहाँ पे लगेंगे। साथ ही ये हमारा पावर सप्लाई और ये हमारा इनपुट डीसी वाले वायर है, यानी 12 वोल्ट बैटरी से भी इस fan को आप ऑपरेट कर सकते हैं, इस fan को आप यूज कर सकते हैं। तो अगर आपके यहाँ इन्वर्टर नहीं लगा है तो आप डायरेक्ट इसको बैटरी से भी चला सकते हैं। यहाँ पे इसमें आरएफ रिमोट कंट्रोल दिया गया है। तो यहाँ पे आरएफ रिसीवर इसमें इनबिल्ट है और ये काफी बेहतर है आईआर की तुलना में। आप यहाँ पे देख पाएंगे इसमें आरएफ का पूरा एक सर्किट में सेक्शन है और इस रिमोट कंट्रोल द्वारा आप दूसरे कमरे में बैठ के भी इस ceiling fan को कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि इसका जो ड्राइवर है उसमें लिखा है 12 वोल्ट से 30 वोल्ट तक आप इसमें डीसी जो है वो दे सकते हैं। यहाँ पर किट में हमें 12 वोल्ट से लेके 30 वोल्ट डीसी तक का एक लेबल लगा हुआ दिख रहा है। चलिए अब हम इंस्टॉलेशन का प्रोसेस जो है उसे पूरा करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इसकी रिंग और ये जो इसका स्टेटर है इससे हमें सेट करना है। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये जो रिंग है ये मैग्नेटिक है और इसमें हमारा स्क्रू ड्राइवर जो है वो चिपक जाता है। जबकि जो इंडक्शन ceiling fan होते हैं, जो कि नॉर्मल ceiling fan होते हैं, उनमें ऐसा नहीं होता है। उनमें रिंग जो है वो आप देख पाएंगे उसमें आयरन कोर का इस्तेमाल किया जाता है और वहां पे स्क्रू ड्राइवर नहीं चिपकता है। और इस तरीके से अब इस रिंग की जगह हम ये रिंग लगाएंगे मैग्नेट वाली। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे इसमें रिंग हमें यहाँ पे एडजस्ट करनी है। तो हो सकता है कि आपकी रिंग बड़ी आसानी से एडजस्ट हो जाए या फिर आपको कुछ थोड़ा सा रेती की सहायता से उसको जो है घिस के आपको सेट करना पड़े। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ये रिंग जो है इसमें परफेक्ट तरीके से फिट हो गई है। और मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा कि इस रिंग को मैंने पहले सेट करने के लिए थोड़ा सा घिसा था। यहाँ पे अपर साइड की जो हाउसिंग है वो भी हमारी सही से सेट नहीं हो रही थी, उसको भी मैंने थोड़ा सा रेती की सहायता से घिसा था। चूंकि यहाँ पे ये जो आप आउटर देख रहे हैं लाइन, ये हमारी जो हमारा रिंग है उसके साथ में फंस रही थी। यहाँ पे आप देख पाएंगे मैंने कट्स लगाए हुए हैं और जिसके बाद अब ये प्रॉपर तरीके से रिंग जो है अब हमारी एडजस्ट हो पा रही है। मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूंगा, आप देख पाएंगे इसमें कट्स आप बिल्कुल सही से देख पाएंगे। इस तरीके से मैंने कट किया था और आप इसको रेती से हल्का हल्का सा कट करके और देख लें। यहाँ पे इसकी ये प्लास्टिक है जो कि निकल गई है क्योंकि मैंने इसको कट किया था। और यहाँ पे अब हमारा जो हाउसिंग है वो प्रॉपर तरीके से इसमें फिट हो पा रहा है। यहाँ पे इस तरीके से अब हम इसे फिट कर सकते हैं। चलिए अब हम इसका स्टेटर जो है उसे असेंबल करते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे वायर जो है हमें इस तरह से निकाल लेने हैं और हम इसको हल्का सा दबा के और इसको एडजस्ट कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मूवमेंट जो है बिल्कुल फ्री है। तो चलिए अब हम यहाँ पे स्प्रिंग लगा देते हैं। एक स्प्रिंग हमें लगाना है चूंकि सही पोजीशन में हमारा स्टेटर जो है वो मैग्नेट रिंग के साथ में रहे, तो इसलिए हमने स्प्रिंग यहाँ पे लगा दी है। चलिए मैं इसे फिट करता हूँ। तो यहाँ पे इसमें तीन बोल्ट लगे थे और उन्हें हमें टाइट करना है। चलिए मैं इन्हें एक एक करके लगा देता हूँ जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और हमें धीरे धीरे से थोड़ा थोड़ा सा एक एक करके जो सभी बोल्ट है उन्हें कसते जाना है, जिससे कि ये फंसे नहीं और हमारा फ्री पंखा रहना चाहिए। यहाँ पे आप देख पाएंगे काफ़ी फ्री है। और अब हम इसमें जो अपर साइड है यहाँ पे ड्राइवर इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पे हम ड्राइवर को देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे ड्राइवर कुछ इस तरह का है, इसमें एक होल हमें दिख रहा है। यहीं पे हमारा ये जो वायर है ये वायर यहीं से निकल के हमारे ड्राइवर में लगेंगे। तो मैं इसे इस तरह से निकाल लेता हूँ और यहाँ पे ड्राइवर हमें निकालना पड़ा है क्योंकि ये हमारे जो वायर है मोटर के जो अंदर से आए हैं वो नहीं निकल रहे थे। तो इस तरीके से अब हमने वायर जो है उन्हें निकाल दिया है और यहाँ पे अब हम इसमें ड्राइवर जो है उसे फिर से पहले की तरह लगा देंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इस तरीके से हम ड्राइवर जो है इसमें लगा देते हैं, जिसके बाद हम मोटर के जो कनेक्शन है उसे ड्राइवर के साथ कर देते हैं। यहाँ पे ड्राइवर पे सप्लाई पहुंचाने के लिए यहाँ पे पावर सप्लाई के साथ इसे हमें कनेक्ट करना होगा। तो ये कनेक्टर जो है पावर सप्लाई के साथ हम कनेक्ट कर देते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे इस तरीके से हमने पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट कर दिया है। ये वायर डीसी से हमें fan चलाने के लिए है और ये जो कनेक्टर है इससे एसी इनपुट हम देंगे। तो ये एसी डीसी fan है, हम डीसी के वायर जो है ये पहले कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे मैंने डीसी वायर जो है यहाँ पे कनेक्ट कर दिए हैं। अब हम एसी वायर जो है उन्हें कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये अलग कलर कोड के वायर लिए हैं जिन्हें मैं एसी इनपुट वाले कनेक्टर के साथ कनेक्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे इस कनेक्टर के साथ ये वायर जो है हमें कनेक्ट करने हैं और यहाँ पे इस तरीके से मैंने वायर जो है उन्हें कनेक्ट कर दिया है। तो इस तरीके से आपको इस fan के जो वायर हैं उन्हें कनेक्ट करना है। और यहाँ पे अब हम ये अपर पार्ट जो है इसको लगा देते हैं, जिससे कि ड्राइवर जो है हमारा थोड़ा सा सेफ हो जाएगा। यहाँ पे इस तरीके से हम इस अपर पार्ट को लगा देते हैं। अच्छा, इसके बाद कैनोपी हमें लगानी होती है। कैनोपी भी हमें साथ में मिलती है, लेकिन मैं वही पुरानी कैनोपी जो है इसमें लगाऊंगा। और यहाँ पे हम इन नट बोल्ट को खोल लेते हैं और वायर जो है इस तरीके से अंदर से हमें निकालने होते हैं और मैं यहाँ पे वायर जो है निकाल लेता हूँ और जिसके बाद हम इसकी टेस्टिंग जो है वो करेंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से मैंने ये fan जो है पूरी तरीके से असेंबल कर लिया है। मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि जो conversion kit थी उसमें एक कैनोपी हमें साथ में मिली थी। तो मैं इसका कलर चूंकि अलग है तो थोड़ा सा ऑड लगेगा, इसलिए मैं ये कैनोपी इसमें यूज़ नहीं करूँगा। चलिए यहाँ पे अब हम इसकी टेस्टिंग जो है वो करते हैं और इस पे मैं एक और वीडियो जल्द ही अपलोड कर दूंगा अपने सेकंड चैनल पे। तो वहाँ पे आपको इसको मैं टेस्ट करके और डिटेल में सारी जानकारी जो है वो दूंगा। यहाँ पे हम वायर जो है इसे इस तरीके से निकाल लेते हैं और इसके बाद इसे हम बैटरी से ऑपरेट करके देखते हैं। यहाँ पे BLDC ceiling fan काफ़ी कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं, जिसकी वजह से ये काफ़ी इफिशिएंट होते हैं। तो यहाँ पे हम अब बैटरी के साथ में इस fan को चला के देखते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे मैं एलिगेटर क्लिप लेता हूँ और इन वायर्स को अपने fan के डीसी वायर्स के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। रेड वायर मैं डायरेक्ट कनेक्ट कर देता हूँ और ब्लैक वायर मैं टच करूंगा, जिसके बाद आप इसे चलता हुआ देख पाएंगे। तो यहाँ पे जब ये ऑन होगा उससे पहले एक बार बीप करता है, देखेंगे आप यहाँ पे बीप की आवाज आपको सुनाई देगी और ये fan जो है हमारा रन करने लगा। यहाँ पे इस fan को आप रिमोट कंट्रोल द्वारा ऑपरेट कर सकते हैं। इसी तरह से यह BLDC fan जो है आप एसी सप्लाई से भी ऑपरेट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.